Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज जो है हम Cbse बोर्ड के अनुसार class tenth unit second unit second में जो है आपका तानपुरे से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उसको हम करने जा रहे हैं। Multiple choice question जो है आज हम करेंगे। ये क्वेश्चंस एग्जाम के पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जो है कंप्लीट देखें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि तानपुरा जो है कौन सा वाद्य है? तत्वाद्य, सुशीर वाद्य, अवनत वाद्य या फिर घन वाद्य। तो तानपुरा जो है आपका तत्वाद्य है। तत्वाद्य का मतलब होता है तार, जिन तारों, जिन वाद्य में तारे होती हैं। तानपुरे में कितने तार होते हैं? तीन, चार, पाँच, आठ। तो तानपुरे में टोटल आपके चार तार होते हैं। लौकी का बना हुआ गोल आकार का होता है, क्या होता है बताना है। तबली, मनका, घुरच या फिर तुम्बा। तो लौकी के बने हुआ गोल आकार का होता है तबली। तानपुरे के जिस पट्टी पर तार रखे जाते हैं वह डैश कहलाती है। खूंटियां, तार, अटे या फिर तार गहन। तो यह आपकी अटे कहलाती है। तानपुरे के जिस पट्टी में तार पिरोए जाते हैं वह आपके क्या कहलाती है? खूंटियां, तार, अटे, तार गहन। तो इसका राइट आंसर है तार गहन। तानपुरे के ऊपरी लंबी भाग को डैश कहते हैं। तबली, डांड, अटे या फिर तार गहन। तो लंबे से भाग को क्या कहा जाता है? डांड कहा जाता है। तुम्बे के नीचे के भाग में तार को बांधने के लिए लगा होता है कील, गुल, खूंटिया या फिर तार। तो इसका राइट आंसर है कील। इसको हम क्या कहते हैं? लंगोट भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस स्थान पर तुम्बा और डांड के नीचे का भाग मिलता है वो आपका क्या कहलाता है? गुल, डांड, खूंटिया या फिर अटी। तो इसका राइट आंसर है गुल। सजावट के लिए तुम्बे के ऊपर लकड़ी की सुंदर डैश बनाई जाती है। तार, खूंटिया, गुल या फिर पत्तियां। तो सजावट के लिए जो है सुंदर सुंदर पत्तियां बनाई जाती हैं तुम्बे के ऊपर। घुरच पर तारों के नीचे लगा रहता है धागा, पत्तियां, तार या फिर गुल। तो धागा लगा रहता है सूत। लम, तबली के ऊपर हड्डी की बनी हुई छोटे आकार की एक चौकी होती है, उसे हम क्या कहते हैं? तुम्बा, तबली या फिर घुरच या फिर डांड। तो इसका राइट आंसर है घुरच। तो आपके इतने इलेवेंथ ही क्वेश्चन थे। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.